हमाशकार मैं दिपांजन मुकर जी हेशल फाउंडेशन से हूँ और यह हमारा शक्ती उत्सफ है यह हमारा सेकंड यार है जब हम बंगाली स्टाइल में दुर्गा पूजा कर रहे हैं और हमारा पूजा थोड़ा स्पेशल है क्योंकि हम इसको बुलाते हैं पूजा विद परपस यहाँ देवी जी की पूजा तो होती है यह मूर्ती काफी स्पेशल है कालकटा से आई हुई है यह मूर्ती वहाँ की एक महिला आर्टिस्ट है श्रीमती चाइनापाल उन्होंने बनाया है तो यह मूर्ती बहुत खास है क्योंकि 300-400 साल पहले जब हमारे देश में दुर्गा पूजा पहली बार इतने बड़े लेवल पे चालू हुई बंगाल में जब चालू ही दुर्गा पूजा तब exactly यही डिजाइन की मूर्तियां बनती थी हम उसे सोने की दुर्गा बुलाते थे उस जामाने में तो रियल सोने से बनती थी पर अभी भावनाओं में हमारा सोना अन्मोल है तो सोने की दुर्गा का दर्शन हम जानते कि सब करे और हमारे परपस के साथ जुड़े क्योंकि वो भी बहुत महतुफपूर्ण है क्योंकि पूजा तो पूजा की जगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है पूजा के साथ अगर दो लोगों का भला भी हो जाए तो इससे अच्छा फेस्टिवल नहीं हो सकता कारी-गरी जब होती है आजकल तो रियल सोना चठना समभब नहीं होता पर सोने के पानी से काम होता है वर्क से काम होता है तो आप कह सकते हैं कि कही ना कही ठोड़ा बहुत सोना तो चुपा हुआ है वाकी असली सोना तो दिल में है शालाएं। देता कि जो कलकत्ता नहीं जा पाते हैं वो यहीं कलकत्ते का आनंद ले पाए वो दक्षिना जो है हमारे में कहते है कि जो देता है फिर वो दक्षिना क्यों मोल नहीं रखता उसका हिसाब नहीं राखा जाता है हिसाब तो मन में होता है सो श्रद्धा क्या मुझे लगता है कोई अमाउंट वैसा तो होता नहीं है सो जो जैसा सोचना चाहे वैसा देवी जी एक रुपए में भी खुश होती है कड़ोडों जिनके पास है उन पे भी वो महरबान है क्योंकि हमने बोला कि यह पूजावित परपस है हमारा डुनेशन बॉक्स थोड़ा डिफरेंट सा है हमारे यहां देवी जी को जो चड़ावा लाते हैं तो हमारे यहां हम बोलते हैं फूल माला नारियल यह सब तो सब जगा चड़ती है यहां हम चड़ावे में देवी जी को अनाज लाते हैं अन्नदान के लिए हम देवी जी के लिए स्टेशनरी चड़ाते हैं ताकि वो बच्चों की पढ़ाई के लिए जाए कुछ स्लम स्कूल के साथ हम काम करते हैं बच्चों की पढ़ाई में वो स्टेशनरी जाता है और सब संट्री नापकिन्स क्लेक्ट करने का और हम लोग अभी बोल रहें कि हमारा एक लौता ऐसा मंदिर है जहां पर संट्री नापकिन्स चढ़ावे के तरह चढ़ाए जाती है और अगर इस तरह हम शक्ति की पूजा कर सकते हैं तो भला क्यों नहीं जो शक्ति हमारे आजू- से रहा ओदर होटी है पहला बुजाग जो होता भगली विकलो साल का पहला दिन डिन टाइम पर जिस दिन बैखाती है उसी पहले दिन में, April में, 15th of April, उस दिन इसका order होता है, उस दिन पहला बास ठुकता है, जिसको हम काठामो बोलते हैं, और तब से वो चालू होती है, तब जाके October में आ पाती है, तो काफी लंबा procedure होता है, 5-6 मोईनों का, आप अगर मूर्ती में गौर करें, ये एकदम traditional Bangla style में बनी हुई है, सबसे पहले तो इनकी जो आखे है, जो सबका मन मोह लेती है, ये आखे जो है, उनका face जो है, इसके design को हम बांगला मूख बोलते हैं, जो traditional बेंगॉल का चेहरा होता था, और आप अगर देखे, उपर में hand-painted paintings है, चालचित्र जिसको बोलते हैं, उसमें स इशन जी की रास लीला भी चल रही है, और देवी असुर का दलन भी कर रही है, तो ये पूरा जो setup है कि एक ही चाला में पूरा परिवार देवी जी का, ये बहुत ही traditional style है बेंगॉल का, और अगर आप सिंख को देखे, तो वो भी थोड़ा सा different है, आपको दिखेगा, जो ल आपको दिखेगा, और वो काफी मिलता जुलता है हमारे साउथी स्टेशन ड्राइगन के साथ, तो उसका description भी वैसा है कि उससे आग निकलती है, तो उसी को दर्शाय गया है यहां पर, और साथ में हमारे पंडाल, हमारा जो मंडप है, वहां मंडप की एक speciality है, इस बार हम एक ही जाकी में 51 देवियों का दर्शन कर सकते हैं, और वो ऐसे है कि एक तो वो खुद है, और बाकी 50 बाहर लगे हमारे पेंटिंग से, 50 देवियों की पेंटिंग से, जो बंगाल से बनके आई हुई है, हाथों से लोगों ने बनाया है, वो भी में के महिने से लोग बना र झालो